भारत के इस महान योद्धा का जन्म 9 मई 1540 को हुआ था। धन्य हुआ ये राजस्थान जो जन्म लिया प्रताप ने, धन्य हुआ ये सारा मेवाड़ जहाँ रखे कदम प्रताप ने। ये महाराणा उदय सिंह के सबसे बड़े बेटे थे। ये भारत के सबसे महानतम योद्धाओं में से एक माने जाते हैं क्योंकि इन्होंने मुगलों को कभी अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया। ये भारत के सबसे ज़्यादा ताकतवर योद्धा भी माने जाते हैं क्योंकि इनकी हाइट साढ़े सात फीट से भी ज़्यादा थी। जब ये युद्ध लड़ने जाते थे तो इनके पास इनका अस्सी किलो का भाला रहता था और इसके साथ साथ दो सौ आठ किलो की इनकी दो तलवार और बहत्तर किलो का इनका कवच था। जब इनके पिता उदय सिंह को अकबर ने हरा दिया था तो इनकी सौतेली माँ नहीं चाहती थी कि उसके बाद राजा बने। पंद्रह में अकबर ने चित्तौड़गढ़ के फोर्ट पे कब्जा कर लिया था। तो उसके बाद महाराणा प्रताप और उनकी बची हुई सेना ने उदयपुर में जाके शरण ली थी। उदयपुर में इस बात पे काफ़ी ज़्यादा बहस हुई कि अगला राजा कौन बनेगा, लेकिन फिर कुंवर जगमल की जगह महाराणा प्रताप को ही राजा बनाया गया। जैसे ये राजा बने, इन्हें काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों का सामना भी करना पड़ा, क्योंकि उस टाइम इन्हें छोड़ के लगभग सारे राजपूत राजा अकबर के सामने झुक गए थे। अकबर ने चार बार महाराणा प्रताप को अपनी सेना में शामिल होने का संदेश भेजा था, लेकिन पांचवी बार महाराणा प्रताप ने अपने बेटे अमर सिंह को अकबर के दरबार में भेज के इस शांति संदेश को मना करवा दिया था। इस बात से अकबर को काफ़ी गुस्सा आ गया था और उन्होंने इनके खिलाफ युद्ध का ऐलान कर दिया। तो यहाँ से शुरू होता है हल्दी घाटी का युद्ध। ये युद्ध पंद्रह में शुरू हुआ था। अकबर ने मान सिंह, जो कि उनके राजपूत आर्मी के कमांडर थे, और उसके साथ साथ आसफ खान को महाराणा प्रताप पे अटैक करने को बोला। अकबर भी प्रताप की वीरता से घबराया, तभी तो हल्दी घाटी के युद्ध में वह खुद नहीं आया। जब इन दोनों ने महाराणा प्रताप पे आक्रमण किया तो उसके बाद भी महाराणा प्रताप ये बैटल जीत गए। ये बैटल 18 जून पंद्रह को हुआ था और पूरे चार घंटे चला था। मुगल की सेना को मानसिंह लीड कर रहे थे तो महाराणा प्रताप ने यह निर्णय लिया कि वो खुद मानसिंह को जाके मारेंगे। तो वो अपने घोड़े चेतक के साथ आगे बढ़े और मानसिंह के हाथी के ऊपर चढ़ गए, जिसमें उनका घोड़ा चेतक और खुद महाराणा प्रताप काफ़ी बुरी तरह से घायल हो गए थे। लेकिन राजपूत आर्मी के चीफ मानसिंह जी झाला ने महाराणा प्रताप के साथ अपना कवच बदल लिया था, जिससे मुगल सेना कंफ्यूज हो गई थी। और इसके बाद महाराणा प्रताप को बचाने के लिए चेतक वहाँ से भाग गया और एक ही छलांग में इतना बड़ा नाला पार कर दिया। लेकिन नाला पार करते हुए चेतक को मुगल्स के आर्चरों ने उनके बाणों से मार दिया। चेतक खुद कुर्बान हो गया, लेकिन महाराणा प्रताप को कुछ नहीं होने दिया। इसलिए इस महान चेतक की वीरता आज तक सुनाई जाती है। था साथी तेरा घोड़ा चेतक, जिस पर तू सवारी करता था, थी तुझमें कोई खास बात कि अकबर भी तुझसे डरता था। महाराणा प्रताप चेतक की मृत्यु से काफ़ी ज़्यादा दुखी हुए थे, लेकिन शक्ति सिंह जो कि उनकी आर्मी के एक कमांडर थे, उन्होंने अपना घोड़ा प्रताप को दिया और वो यहाँ से चले गए। इसके बाद अकबर ने पूरे मेवाड़ रीजन पे अपना कब्जा कर लिया था और सारे राजपूत राजाओं ने अकबर के सामने घुटने टेक दिए थे और महाराणा प्रताप बिल्कुल अकेले पड़ गए थे। पंद्रह के आसपास अकबर ने दूसरे युद्ध के चक्कर में मेवाड़ राज्य पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और इस बात का फ़ायदा महाराणा प्रताप ने उठाया और उन्होंने अपनी एक सेना बनाई। उन्होंने चालीस हज़ार की सेना को इकट्ठा किया और वापस इन सारे राज्यों पे कब्जा किया। महाराणा प्रताप ने अपनी कैपिटल सिटी चावंड को फिर से बनाया और अपनी बची हुई ज़िंदगी यहीं पे गुजारी। लेकिन इस चालीस हज़ार सेना को गैदर करने के बाद भी वो चित्तौड़ को वापस जीतने में कामयाब नहीं हुए थे। इन्होंने मुगलों के सामने कभी अपना सर नहीं झुकाया। इनका सर झुकवाने के लिए अकबर इन्हें आधा भारत देने को तैयार था। लेकिन महाराणा प्रताप को राज्य का लालच तो कभी था ही नहीं। इनके लिए सबसे बड़ी बात अपना और अपने लोगों का फ्रीडम था। ये अपने फ्रीडम के लिए मुगलों के साथ हमेशा लड़ते रहे और इसी वजह से इन्हें भारत का पहला फ्रीडम फाइटर भी माना जाता है। मरते टाइम भी इन्होंने अपने बेटे अमर सिंह को कहा था कि कभी मुगलों के सामने झुकना मत, लेकिन हर कोई महाराणा प्रताप नहीं होता। तो इनके बेटे अमर सिंह मुगलों के सामने झुक गए और उनकी सेना में शामिल हो गए। हर माँ की ये ख्वाहिश है कि एक प्रताप वो भी पैदा करे, देख के उसकी शक्ति को हर दुश्मन उससे डरा करे।
शिकार करते टाइम इनके धनुष की डोर इनके पेट में लग गई और काफ़ी लंबे इलाज के बाद 19 जनवरी पंद्रह को इनकी मृत्यु हो गई। महाराणा प्रताप की वीरता को आजकल हर कोई जानता है और मुगलों के सामने अपना सर ना झुकाने की वजह से इन्होंने काफ़ी सारे फ्रीडम फाइटर्स को प्रेरित भी किया। बलिदान पर राणा के भारत माँ ने लाल देश का खोया था, वीर पुरुष के देहवासन पे अकबर भी फफक कर रोया था। तो गाइज़ महाराणा प्रताप की बहादुरी की वजह से इस वीडियो पे एक लाइक और शेयर तो बनता ही है और वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।